हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Brahman Mayank और मैं स्वागत करता हूं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं whistle blowing as morally prohibited. Video में जाने से पहले फ्रेंड, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से प्रेस कर लाल बटन को और दबा दे घंटे को, ताकि आप एक भी lecture, एक भी वीडियो, एक भी अपडेट घंटा मिस ना करें। तो चलिए चलते हैं हमारे आज के lecture की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए। डी जॉर्ज, हम सब इन्हें बेहद अच्छे तरीके जानते हैं कि डी जॉर्ज कौन है। De George identify five criteria when whistle blowing is morally prohibited. De George जो थे, जिनका पूरा नाम Richard DE George है, उन्होंने फाइव क्राइटेरिया दिया था जो कहते थे कि वहाँ whistle blowing morally prohibited है। तो आइए एक एक कर हम उन्हें जानते हैं कि आखिरकार ये पांचों क्राइटेरिया है क्या चीज़ क्या चीज़। पहली नंबर पे आती है हमारी the firm action will do a serious and considerable harm to other. एक फर्म में, एक ऑर्गेनाइजेशन में जो भी रॉन्ग डूइंग एक्टिविटी हो रही है, जो भी एक्शन हो रही है, उसे एक सीरियस और कंसिडरेबल जब हार्म पहुंचता है किसी दूसरी एक्टिविटी, दूसरी चीज़ों को, तब वहाँ पे whistle blowing आप मोरली कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट पे हमारी आती है whistle blowing act is justified once the employee report it to her or his immediate supervision and make his or her concern known. Second point clear है सभी को यहाँ पे। वो कह रही है कि whistle blowing एक्ट वो जस्टिफाइड तब होती है जब जो एम्प्लॉय होती है वो रिपोर्ट करते हैं अपने इमीडिएट सुपरविजन सीनियर को, और जो भी उनके कंसर्न है उनसे उन्हें अवेयर करती है कि हाँ यहाँ पे एक्शन में ये चीज़ दिक्कत चल रही है, यहाँ पे ये रॉन्ग डूइंग एक्टिविटी कंडक्ट अप हो रही है। होप है सबको क्लियर है सेकंड पॉइंट तक। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। थर्ड पॉइंट है हमारी in absence of any action by the supervisor the employee should take the matter all the way up to the board if necessarily. अगर कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है सुपरवाइज़र के द्वारा, जो मेन जो सुपरविजन है जिन्हें आपने सारी एक्टिविटी को रिपोर्ट की हुई है, तो एम्प्लॉयर को ज़रूरत है कि वो जो मैटर है, जो भी प्रॉब्लम है, वो हायर अथॉरिटी बोर्ड के पास लेके जाए अगर ज़रूरत है तो। एक केस ये भी होता है कि आपको जो लग रहा है रॉन्ग डूइंग हो रहा है, क्या पता उसमें आपकी जो सुपरविजन है जिनको आपने इसकी कंप्लेंट की वो भी इस चीज़ में इन्वॉल्व हो, तो आपने उन्हें कुछ नहीं बताया इसके बारे में, उन्हें आपने बताया बट उन्होंने इस बात को आगे नहीं बताया, उन्होंने इस बात को वहीं दबा दिया। एक केस ये होती है और दूसरी केस ये होती है कि आपको जो लग रहा है कि रॉन्ग डूइंग है, हो सकता है कि आपके सुपरविजन की नज़र में वो राइट डूइंग है, किसी प्रकार की वहाँ दिक्कत नहीं आ सकती है फर्म में। एक केस यहाँ पे ये हो जाती है। ये दो केस होती है जब सुपरवाइज़र कोई एक्शन नहीं लेता है आपके कंप्लेंट करने के बाद भी। तो इस केस में आपको ज़रूरत है तो आप इस प्रॉब्लम को लेकर के, इस मैटर को लेके बोर्ड के पास जा सकते हैं, जो कि सीनियर अथॉरिटी मैनेजमेंट होती है, अगर ज़रूरत पड़ती है तब।
नेक्स्ट पॉइंट हमारी आती है documented evidence must exist that would convince a necessable and impartial observer that one view of the situation is correct and that serious harm may occur. जब हम कंप्लेन अप करते हैं तो हमारे पास document की एविडेंस होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। किसी भी आप कंप्लेन करते हैं तो आपके पास डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होना चाहिए कि हाँ, जिससे कि सीनियर अथॉरिटी भी ये चीज़ को माने कि हाँ, जो आप सिचुएशन के बारे में आगाह कराना है वो एक्चुअल में ऑर्गेनाइजेशन में चल रही है, और इससे हमारे फॉर्म को, हमारे ऑर्गेनाइजेशन को एक बहुत ही अच्छी हानि पहुँच सकती है, जिससे हमारा नेम, ब्रांड नेम सब ख़राब हो सकता है, हमारी कंपनी बंद होने तक की संभावना हो सकती है। तो उस केस में हमारा document एविडेंस बहुत ही वैल्यूएबल साबित होता है, बहुत ही कन्वीनियंस साबित होता है और नेसेसरी होता है एक ऑब्जर्वर को जहाँ पे आप कंप्लेंट लेके जा रहे हैं उनको आपके प्रॉब्लम को समझने के लिए। क्लियर है सभी को यहाँ तक? आते हैं हमारे नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट की तरफ, जो कि फिफ्थ पॉइंट। वो कहती है कि employee must necessarily necessarily believe that going public create the necessary change to protect the public and is worth the risk to oneself. जो भी एम्प्लॉय इस विसल ब्लो कर रहे हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन में फॉर्म में दिक्कत चल रही है, उन्हें आगाह कर रहे हैं, उन्हें सबके सामने ला रहे हैं, वो ज़रूरी है कि वो पहले बिलीव करे कि ये जो चेंज हो रही है उससे पब्लिक को कोई प्रकार की हानि नहीं होगी, पब्लिक के लिए ये वैल्यूएबल रहेगी, वर्थफुल रहेगी एंड जो रिस्क होगी वो लिमिटेड रहेगी, रिस्क इसमें नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी चेंजेस से अगर पब्लिक को नुकसान पहुँच रही है या किसी भी तरीके से पब्लिक को दिक्कत हो रही है तो वहाँ पे ये विसल ब्लो केस नहीं हो पाता है, मोरली वहाँ प्रोहिबिट हो जाता है इस केस में। होप है सबको क्लियर है DE George की फाइव आइडेंटिफाइज क्राइटेरिया जो बताती है whistle blowing morally prohibited है। अगर आपको किसी प्रकार कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएँ। आइए अब हम जानते हैं कि क्या क्या चीज़ रिक्वायर्ड अप होती है विसल ब्लो करने के लिए। तो सबसे पहले तो हमने यहाँ पे दो पॉइंट है, उन्हें हम समझते हैं कि करके। जैसे कि आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, पहली पॉइंट यहाँ पे कह रही है कि documented evidence that will convince reasonable impartial observer that one view of situation is correct. Clear है सभी को ये पॉइंट? ये कह रही है कि document एविडेंस बहुत ज़रूरी होती है विसल ब्लो करने के लिए, जो कन्विंस करती है हमारे जो ऑब्जर्वर है जिनके पास हम कंप्लेंट लेके जा रहे हैं कि जो व्यू ऑफ सिचुएशन है, जो हम देख रहे हैं सिचुएशन को कि ये गलत हो रही है, वो आपका देखने का नज़रिया सही है, ये document एविडेंस से प्रूव होती है। बेसिकली ये जो DE George आइडेंटिफाई किए हैं उनमें कि ये क्राइटेरिया को आप इसमें कंसिडर कर सकते हैं कि वहाँ Things required अप में आती है।
आते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ, जो कहती है कि employee must have the good reason to believe that by going public the necessary change will changes will be brought. Second point हमारे यहाँ पे ज़रूरी होती है कि एम्प्लॉय जो विसल ब्लो कर रहे हैं उनके पास एक बहुत ही अच्छा रीज़न होना चाहिए विसल को ब्लो करने के लिए, जो कि ये बात जब पब्लिकली हो तो जो चेंजेस ज़रूरी है वो एक्चुअल में वो चेंज वहाँ पे लाया जा सके। ऐसा नहीं कि विसल ब्लो करके आप बदनामी कर दी बट वहाँ पे जो प्रॉब्लम है उसको फिक्सअप नहीं किया जा सका, तो वैसे केस में विसल ब्लो नहीं करना चाहिए क्योंकि वहाँ पे बदनामी भी होती है बट कोई रिजल्ट नहीं निकल पाता है। तो विसल ब्लो तभी किया करना चाहिए जब आपके पास कोई पर्टिकुलर गुड रीज़न हो, जब आप बिलीव करते हो कि जब हम विसल ब्लो करते हैं एंड इस प्रॉब्लम से पब्लिक को आगाह करते हैं तो जो चेंजेज आनी चाहिए, जो ज़रूरत है जो चेंज, वो चेंज एक्चुअल में वहाँ एग्जिस्ट अप करे और वो चेंज को हम वहाँ पे प्लेस अप करके लागू कर सके ताकि वापस से ऐसी किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं हो। होप है क्लियर है सभी को ये टॉपिक की whistle blowing morally prohibited क्यों है, क्या है और क्या क्या चीज़ वहाँ पे रिक्वायर्ड है सभी को। आपको किसी प्रकार की कोई भी डाउट हुई हो तो हमारे पे आप कमेंट करके ज़रूर कमेंट करके बताएँ हमारे वीडियो पे, या आप किसी प्रकार कहीं भी कोई भी दिक्कत हुई हो। एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें नए वीडियो के लिए, नए बिजनेस रिलेटेड टॉपिक के लिए। मिलते हैं नए lecture के साथ जल्दी, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड हाँ ज़्यादा एंड हाँ ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी लोग को भी क्लियर हो सके कि whistle blowing एक्चुअल में क्या होती है। मिलते हैं नए lecture के साथ जल्दी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।